सबी बुजुर्गों को मेरा कोटी कोटी नमन प्रणाम सब लोगों को आप सब लोगों के बीच में आज यहां के बहुत ही अच्छा लग रहा है और जो यह समिती है जन कल्यान समिती इनको मैं बधाई देना चाहता हूं कि इन्होंने इस कारिक्रम के बारे में सोचा कि हर आदमी हर युवा हर बच्चा उसको बस यह है कि मैं कुछ बन जाओं और बस जिन्दगी की दौड़ में सारे लगियों है और इस दौड़ के अंदर धीरे धीरे समाज बुजुर्गों को भूलता जा रहा है यह पूरे समाज के लिए बहुत दुख की बात है क्योंकि मैं हमेशा कहता हूं जो समाज जो देश और जो परिवार अपने बुजुर्गों का ख्याल नहीं रखता और अपने बुजुर्गों की इज़द नहीं करता उस परिवार में भी बरकत नहीं हो सकती वो समाज भी कभी आगे नहीं बढ़ सकता और वो देश भी कभी आगे नहीं बढ़ सकता बुजुर्कों का आशिरवाद और उनका साथ और समय समय पे उनकी गाइडन्स ये बहुत भागे से मिलती है और मैं इस बात का मेरे माता पिता मेरे साथ ही रहते हैं ये मैं अपना सो भाके मानता हूँ और हर कदम पे उनका मेरे को आशिरवाद और उनकी गाइडन्स मिलती रहती है कई कारेकरमों में आपने देखा भी होगा मैं उनको अपने साथ भी लेके जाता हूँ पीवी पे कई बार उनको आपने मेरे साथ भी देखा होगा तो सबसे पहले तो आज मैं जनकरलियान समिती को ये बधाई देना चाहता हूं कि आपने इस किसम के कारिकर्म के बारे में सोचा और यहां से मैं आज का ये दृष्ष लेके अपने साथ जा रहा हूं और अपने सारे MLS को बोलूँगा कि दिल्ले के कोने कोने में इस तरह से बुजर्गों का समाई अभी एक माता जी ने स्वास्त सेवाओं की बात की आप सब लोग देख रहे हो कि जब से हमारी सरकार बनी है शिक्षा और स्वास्त है इन दो चीजों पर सबसे ज़्यादा हमारा जूर है क्योंकि हमें ये लगता है कि अगर हम इने को समाज बनाना है देश बनाना है तो दो सड़कें तो बाद में बढ़ जाएंगी लेकिन सबसे पहले अपने बच्चों को शिक्षित करना है और अपने लोगों को स्वस्थ रखना है और मैं हमेशा मानता हूँ कि इस पूरी पृठवी के उपर सबसे इंटेलिजेंट लोग बमान ने भारत में ही बैदा की है यह जब बाहर जाते हैं ना भारत के लोग अमरीका जाते हैं फ्रांस जाते हैं तो बड़ी बड़ी कमपणिया जितनी दुनिया की मल्टीनैशनल कमपणियों उठाके दें हर जेगे टॉप पे आपको भारत का यह आदमी मिलेगा ये अपने भारत में आगे बतानी क्या हो जाता है सारा पेड़ा गर पुझा के अगर हम अपने बच्चों को अच्छे शिक्षा देदें चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो ऐसा माहौल पैदा करें कि अभी देश की बाद तो हम नहीं कर सकते दिल्ली की जिम्मेदारी आप लोगो दिशा जाहे वो गरीब हो चाहे अमीर हो जो जहे कितना भी गरीब हो उसके पस पैसे हो या ना उंच पुरोग चोटा हूण होता बड़ा काम नहीं होता इन तीन साल में इस दिशा में हमने दस बारा नन्ने नन्ने कदम रखे हैं रस्ता बहुत बड़ा है कि स्वास्त के क्षेत्र में मैं आपके सतिंदर जैन जी को बहुत-बहुत बधाई देना चाता हूँ जिसमिके नए आईडियाज दो लेके आयें है तो मैं थोड़ा सा बता दू अभी बहुत सारा काम करना बाकि एं लेकिन पूरे दिल्ली में स्वास सेवां को लीके जो हमने कल्पना किये सबसे निचले स्थर पे मुहला क्लिनिक ये मुहला क्लिनिक क्या है दो चोटे चोटे कमरे उसमें एक डॉक्टर बैठती है सारी दवाईयां मुफ्त है सारे टेस्ट मुफ्त है सारा इलाज मुफ्त है चाहे अमीरो चाहे गरीबो पहले आप लोग सरकारी डिस्पेंसरियां देखते थे सरकारी डिस्पेंसरियां जैसे मैं कहूं सरकारी डिस्पेंसरिय तो दिमाग में आता है तूटी फूटी डिवारे होंगी उसमें कोई मशीन काम नहीं कर रहे होगी कोई दवाईयां मिलेंगी नहीं अब वो सब बदल दिया अब महला क्लिनिक एर कंडिशन और बहुत ए खुबसूरत दो कमरे की जगह है और जिसमें कईयों में तो एटीम से दवाई निकलती है सारे कि दोसो बारा किसम के टेस्ट मा मुफ्त होते हैं इस किसम के 160 महला क्लिनिक तो बना ले हैं एक सार पहले बन चुके थे फिर वह फाइल जी साब के पास गए डिएड़ साल तर फाइल पर बैठ गए अब फाइल साइं कर वाल ही हम लोगा में इल जी साब से अब एक घार मघन्डा क्लिनिक पूरी दिल्ली में अगले आठ दस महीने में बन ते कर मासा हम अध्या क्लिनिक का मतला है दिल् ी का पूरा क्षित्रफल टेरज़ harvest yeah डेर अजार किलो मेटर आपको एक सब्सक्राइब एक जब वापकिंग डिस्टंस के ऊपर आपको एक मिलेगा तो जितनी चोटी चोटी बिमारी आएं स्रदी जुखाम अशी जो कार यह सारा इलाजाओ और मालदो अगर आपको थोड़ी सी बड़ी विमारी होती है तो पूरी दिल्ली में पॉलेक्र लिंग बना रहे हैं 122 पॉलेक्र लिक्रश्म के स्पेशणिस्ट मिलें गारतों के डॉक्टर बच्चों के डॉक्तर हडियों का takतने एमडी मेडिसन इस तरह के आठ स्पेशिलिस्ट मिलेंगे और उसमें अल्ट्रा सांद मशीन एक्सरे मशीन दो चार मशीनिंगे वहाँ पर थोटी सी बड़ी बिमारी है तो मवल्ला क्रिनी की बजाए आप उदर जा सकते हैं और बड़ी बिमारी है लेकिन वहाँ पर जाने की रूटिया है तब ही जाओगे जब एडमिशन करा रहा हूं तो वहां भी भीड कम हो जाएगी वहां डॉक्टर अच्छे से देख पाएं गोर आपके दूसरी बात पूरा सारा इलाज है दिल्ली सरकार के एस्पतारों में सारा इलाज हमने मुफ्त कर दिया पूरे पूरी जंता जो टैक्स देती है किसलिए देती है यह मंत्रियों मुख्य मंत्रों की गाड़ी और बंगले की देनी अपनी सोईदा के देवा है तो हमें शिक्षा और स्वास्त यह दो चीज़े हैं जो सरकार की जिम्मेदारी है आप अगर प्राइवेट अस्पताल में जाक प्राइवेट की जिम्मेदारी है यह हम अजी मच्छों का मैं भी आता हूं उसके दो मुनेट पर जाए मैं भी आता हूं अभी बात करें आपके मंत्री जी को प्राइब से हम श courtroom आपके में भी आता हूं जी दो शो हमी को šajal यह हम ठेथग प्राइवेदार आता हम यह आता हुर्ए आता हुर्ग आता पीज़ नहींर नहीं हुआ को सबस्क्राइब तरह हुआ है, जब जब जाना है, तरह दो रहा है। ठीक है इनको बहुते हैं करवाएंगे स्प्री कराएंगे स्प्री कराएंगे और दूसरी चीज एक यह तो हो गई हेल्थ सर्विसेस यह मैं इतने डीटेल में इसलिए बता रहा था है क्योंकि वो जुर्गों को हेल्थ सर्विसेस की सबसे ज्यादा ज्रूरत पढ़ती है इसमें और निकाली हम लोगोंने कि अगर कई जब से हमने सब कुछ फ्री करा है तो दिल्ली के सरकारी दिली सरकार के अस्पतालों में भीड बहुत ज्यादा बढ़ गई है उसकी वज़ मैने की डेट देगे तो मरी जी नहीं बचेगा विचार अचे मैने वर उसकी क्या फाइदा है तो हमने यह तैया कि अगर वो अस्पताल आपका तुरंट टेस्ट ना करें तो आप हमने करीब 40-42 अस्पताल का पैनल बनाया प्राइबेट अस्पतालों का आप उसमेंसे किसी सरकार के हॉस्पटल में जाते हो वो आपको एक महीने से बाद की डेट देते हैं तब भी आप इन में से किसी भी प्राइवेट बड़े प्राइवेट अस्पताल हमारे पैनल पे हैं उसमें से किसी भी प्राइवेट अस्पताल में जाके आप अपना ऑपरेशन करा लो आप प्सक्राइदने का वी डिल्ली सरकार्ने स्कीम निकालीए महीने दो महीने में शुरू उने में मैं चाथा हूँ कि आप सब झार करके मैं उसमें शाइद वैश रगूत oupरा खोर्चा वहन करे कि आपका आने-का-जाने का-खने-का-खाने-का और पांच या छे रूट अभी डिसाइड गी हैं उसमें वैशनो देवी है अर्दवार इशी के शेर विल्दावन मत्रा विल्दावन है तो इस तरह की पांच शे रूट हैं दिरे दिरे इसमें आड़ करते जाएंगे तो मैं चाहता हूँ कि आप सब लोग बारी-बारी से जरूर तीर्थ्यात्रा करके आएं और बदले में हमें कुछ नहीं चाहिए जब जाएं तो वहाँ पे भगवान से दो शब आशिरवाल हमारे लिए भी मांगने और बहुत-बहुत शूटी है